ये बात है 1971 की, जब भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध चल रहा था तो पाकिस्तान के लड़ाकू विमान भारत के सीमा पार करके ताजमहल तक पहुंच गया था, क्योंकि उनका निशाना आगरा का ताजमहल था और इस सातवें अजूबे के वो नेस्त नाबूद कर देना चाहते थे। लेकिन हैरानी की ये बात है कि पाकिस्तानी लड़ाकू विमानों को ताजमहल दिखा तक नहीं और वो वापस चले गए। लेकिन गाइज, आप सोच रहे होंगे कि इतना बड़ा ताजमहल कहाँ गायब हो गया। दरअसल ये भारत का मास्टर प्लान था कि ताजमहल को 15 दिनों तक हरे कपड़े से ढक के रखा जाए ताकि ये दूर से घास की तरह दिखे। और हुआ ऐसा ही, पाकिस्तान के लड़ाकू विमान इसके ऊपर से कई बार चले गए और दिखा तक नहीं ये, और ताजमहल को बचा लिया गया। क्या गाइज, इससे पहले ये फैक्ट जानते थे? नहीं जानते थे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें।